नमस्कार, मैं हूं नारायण शर्मा और आप देख रहे हैं AINS news 24 channel. अब खबरें विस्तार से।
छत्तीसगढ़ भारतीय जनता पार्टी के परिवर्तन यात्रा के रथ की पूजा अर्चना कर उसे रवाना कर दिया गया। इस मौके पर प्रदेश प्रभारी Ommathur और संगठन महामंत्री ने विधिवत रथ की पूजा अर्चना की और रथ का मुआयना कर उसे रवाना किया। प्रदेश प्रभारी Ommathur ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी की ये परिवर्तन यात्रा छत्तीसगढ़ में एक नया इतिहास लिखने जा रही है। उन्होंने कहा कि इसके माध्यम से केंद्र सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं से छत्तीसगढ़ की जनता को अवगत कराया जाएगा और प्रदेश की Congress सरकार की नाकामी भी जाहिर की जाएगी।
पिछले साल भर से 90 की 90 सीटों को टारगेट करके अपना कार्यक्रम चला रही है, राजनीतिक, पॉलिटिकल और टेक्निकली काम। लेकिन अब इस 12 तारीख और 15 तारीख से दो विजय संकल्प यात्रा, 12 तारीख को दंतेवाड़ा से और 15 तारीख को जशपुर से, दो हमारी परिवर्तन यात्रा जन जागरण के लिए, साथ ही साथ आदरणीय प्रधानमंत्री जी की लोक कल्याण योजनाओं को घर घर पहुंचाने के लिए, हमारे लाभार्थियों से सम्मेलन करने के लिए और इस भ्रष्ट सरकार के भ्रष्टाचार को उजागर करने के लिए परिवर्तन यात्रा है। निश्चित रूप से ये परिवर्तन यात्रा छत्तीसगढ़ में एक नया इतिहास लिखने जा रही है।
छत्तीसगढ़ में संचालित राम वन पथ गमन परिपथ के अंतर्गत आज मुख्यमंत्री Bhupeshbaghel ने नगरी सिहावा के मुकुंदपुर में भगवान राम की भव्य प्रतिमा का लोकार्पण किया और विभिन्न निर्माण कार्यों का शुभारंभ किया। इन कार्यों में राम वाटिका, पर्यटक सूचना केंद्र, अप्रोच रोड, विद्युतीकरण और यज्ञशाला समेत कई कार्य शामिल किए गए हैं। इसके बाद मुख्यमंत्री सिहावा कर्णेश्वर रामायण महोत्सव में शामिल हुए। यहां मुख्यमंत्री ने कहा कि भगवान श्री राम के चरण जहां जहां पड़े हैं उन उन स्थानों को विकसित करने का सौभाग्य हमें मिला है। इसके लिए हम प्रभु राम के सदा आभारी रहेंगे। एक कार को रोकने के लिए एक व्यक्ति बोनट पर बैठा है और दो बाइक सवार उस कार को रोकने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं। ये किसी फिल्म का दृश्य नहीं बल्कि सच्ची घटना है। जानकारी के मुताबिक गरियाबंद जिले के राजीव नवापारा में इस कार ने बस स्टैंड के पास एक व्यक्ति को ठोकर मारी और फरार होने लगा। लोगों ने पीछा किया तो उसने स्पीड और बढ़ा दी। इसी दौरान कार ने एक और बाइक सवार दंपत्ति को ठोक दिया। लगातार उसके पीछे लोग लगे रहे और कार को रोकने के लिए कहते रहे, लेकिन काफी देर बाद कार रुकी तो कार चालक को लोगों ने पीट दिया। बाद में सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार कार चालक ने पिटाई की शिकायत थाने में लिखा दी। पुलिस ने मारपीट करने के आरोप में 7 लोगों को ही थाने में बिठा लिया।
12 सितंबर को छत्तीसगढ़ की भारतीय जनता पार्टी के परिवर्तन यात्रा को हरी झंडी दिखाने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह दंतेवाड़ा पहुंच रहे हैं, जिसे लेकर छत्तीसगढ़ Congress ने अमित शाह के लिए 8 सवाल तैयार किए हैं और ये सभी सवाल बस्तर के मुद्दों पर केंद्रित हैं। इन सवालों को बस्तर में Congress के नेताओं ने पत्रकारों से साझा किया। इस दौरान नेताओं में सप्तगिरी उल्का, प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज, मंत्री कवासी लखमा, मोहन मरकाम, विधायक संतराम नेताम, मलकीत सिंह गेंदू समेत Congress जन उपस्थित रहे।
अमित शाह जी एक बार फिर से बस्तर आ रहे हैं। इसके पहले भी बस्तर आए थे। बस्तर की जनता उनसे जानना चाहती है कि 15 सालों तक छत्तीसगढ़ में भाजपा की सरकार के दौरान बस्तर के आदिवासियों संवैधानिक अधिकार को बंधक बना के रखा गया। 15 सालों तक बस्तर में शोषण का दौर चल रहा था।
यहाँ से कर रहा हूँ मैं जूम, देख
हम बस्तरवासी अपने ही जल जंगल जमीन पर अधिकार से वंचित कर दिए गए। जब बस्तर के साथ अत्याचार हो रहा था तब भाजपा नेतृत्व क्यों मौन था? बस्तर वासियों की तरफ से हम केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से कुछ सवाल कर रहे हैं। अमित शाह इन सवालों का जवाब दें।
सामने वाले हटते जाओ।
छत्तीसगढ़ भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव ने कहा कि हमारी परिवर्तन यात्रा छत्तीसगढ़ की तरक्की व खुशहाली के लिए है, जो पिछले 5 सालों में लोगों से कोसों दूर चली गई है। उन्होंने कहा कि हम परिवर्तन यात्रा के माध्यम से एक बार फिर छत्तीसगढ़ को तरक्की और खुशहाली के रास्ते पर लेकर आएंगे, क्योंकि वर्तमान Congress सरकार ने सिर्फ भ्रष्टाचार के अलावा इस राज्य में कुछ नहीं किया। इससे छुटकारा दिलाने में परिवर्तन यात्रा की भूमिका महत्वपूर्ण होगी।
हम कल 12 तारीख को मां दंतेश्वरी के पावन धाम दंतेवाड़ा से परिवर्तन यात्रा निकालने जा रहे हैं। दूसरी परिवर्तन यात्रा 15 तारीख को जसपुर में मां खुड़िया रानी के आशीर्वाद से प्रारंभ होगी। छत्तीसगढ़ की खुशहाली और तरक्की के लिए ये परिवर्तन यात्रा है और छत्तीसगढ़ खुशहाली की ओर बढ़े, तरक्की की ओर बढ़े, इसके लिए ये परिवर्तन यात्रा है।
वन, वन्य प्राणी और पर्यावरण की रक्षा करते हुए अपने प्राणों की आहुति देने वाले शहीद वन अधिकारी व कर्मचारियों को 11 सितंबर वन शहीद दिवस पर श्रद्धांजलि दी गई। राजीव स्मृति वन में स्थित वन शहीद स्मारक में वन शहीदों को वन मंत्री मोहम्मद अकबर, विभाग के प्रमुख सचिव मनोज पिंगुआ, प्रधान मुख्य वन संरक्षक वी श्रीनिवास राव समेत अधिकारियों ने स्मृति स्थल पर पुष्प चक्र अर्पित किए और सैल्यूट करते हुए 2 मिनट का मौन भी रखा। छत्तीसगढ़ Jantacongress के प्रदेश अध्यक्ष अमित जोगी का एक इंटरव्यू प्रकाशित हुआ, जिसमें वे 5 साल में गरीबी दूर करके लोगों को लखपति और करोडपति बना देने की बात कह रहे हैं। इस दौरान उन्होंने ये भी कहा कि इसके लिए वे बाकायदा शपथ पत्र भी लिखेंगे और उसके आधार पर यदि उनकी बातें सच नहीं हुई तो कोई भी उनके खिलाफ कोर्ट जा सकता है।
भी मैं
एक शपथ पत्र भर के, घोषणा पत्र नहीं, एक शपथ पत्र जिसमें मैं 10 कदम लूंगा और गरीबी को खत्म करूंगा, और अगर नहीं करूंगा तो उस शपथ पत्र के आधार पर छत्तीसगढ़ का कोई भी मतदाता, कोई भी नागरिक मुझको कोर्ट ले जा सकता है, मुझ पे मुकदमा चला सकता है, मुझको 2 साल की सजा तक दिला सकता है। ये अधिकार उसके पास रहेगा। लेकिन मुझे आत्मविश्वास है, क्योंकि मैं जोगी जी का लड़का हूं, मेरे में जोगी जी का खून है, इसलिए मेरी जुबान चली जाएगी, मेरी जान नहीं जाएगी। अगर यहाँ के हर एक व्यक्ति को मैं लखपति करोडपति नहीं बना पाऊं 5 साल में, तो मुझको यहीं पर सूली पे फांसी की सजा दे देना।
प्रदेश Congress कमेटी छत्तीसगढ़ के आह्वान पर जिला इकाइयां आगामी 13 सितंबर को रेल रोको आंदोलन करेंगी। इसके लिए 2 दिन पूर्व से ही जन समर्थन जुटाए जा रहे हैं ताकि आंदोलन वृहद और सफल हो सके। गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ में ये रेल रोको आंदोलन लगातार यात्री ट्रेनों के रद्द होने को लेकर किया जा रहा है। इसे लेकर पॉम्पलेट वितरण के साथ लोगों के बीच जाकर समर्थन भी मांगा जा रहा है।
Congress पार्टी के साथी 13 तारीख को रेल रोको आंदोलन कर रहे हैं। जनता की सहूलियत, सरलता से जनता को एक जिले से दूसरे जिले, एक मुकाम से दूसरा मुकाम पहुंचाने वाली रेल को बंद करने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार में किया जा रहा है। हम तमाम Congress के साथी 13 तारीख को आंदोलन करेंगे, लाठी खाएंगे, जेल जाएंगे, गोली खाएंगे, लेकिन यात्रियों की सुविधा के लिए इस ट्रेन को चालू करा के रहेंगे।
ये थे आज के प्रमुख समाचार। आप देख रहे थे हमारा लोकप्रिय YouTube channel AINS news 24। अब हमें इजाजत दीजिए, कल तक। रोजाना की ताज़ा खबरों के लिए आप देखते रहिए हमारा लोकप्रिय YouTube channel. हमारे YouTube channel को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। नमस्कार।